हेलो दोस्तों, आज हम लोग amphioxus पढ़ते हैं। amphioxus में आप इम्पोर्टेंट सवाल जो भी टीजीटी के लिए ज़रूरी है सारे पढ़ लेते हैं। यहाँ पर आप स्ट्रक्चर देख रहे होंगे amphioxus का। इसमें देखिए ब्लड होता है, they do have the blood, लेकिन क्या होता है ना, सर्कुलेशन है, लेकिन इसमें क्या है कि ब्लड है, सर्कुलेशन है, लेकिन हार्ट एब्सेंट है, इनके पास हार्ट नहीं होता है। हुँ? इनके पास व्हील ऑर्गन होता है, व्हील ऑर्गन है, ठीक, व्हील ऑर्गन होता है। एक्सक्रीशन होता है जो सोलेनोसिस्ट का होता है, सोलेनोसाइट जो है उसके द्वारा जो है इनके अंदर एक्सक्रीशन किया जाता है, जो एनालिडा को रिजेंबल करता है, ठीक। अगर आप इसकी बात करो, एक और रिजेंबल करता है जो इसी कैटेगरी का है, वो है ब्रांचियोस्टोमा। ब्रांचियोस्टोमा, ठीक है। अगर आप amphioxus और ब्रांचियोस्टोमा को देखोगे तो कुछ कुछ रिजेंबलेंस है, क्योंकि एक जैसे ही हैं। अच्छा, यहाँ पर वेलम पाया जाता है और हार्ट इसमें भी एब्सेंट होता है, हार्ट जो है इसमें भी एब्सेंट होता है, ठीक है। अगर आप amphioxus की बात करो तो यहाँ पर वेलम पाया जाता है, ठीक है, वेलम पाया जाता है। जो ब्रांचियोस्टोमा और amphioxus दोनों में ही पाया जाता है, ब्रांचियोस्टोमा और amphioxus दोनों में ही पाया जाता है। ब्रांचियोस्टोमा का जो लार्वा होता है, जो ब्रांचियोस्टोमा का लार्वा है वो क्या है, ब्रांचियोस्टोमा का लार्वा जो है वो आपका एसिमेट्रिकल होता है, एसिमेट्रिकल होता है। और जो एडल्ट होता है वो कैसा होता है, सिमेट्रिकल होता है, ठीक है, वो सिमेट्रिकल होता है। अच्छा, ये क्या शो करता है, जो एसिमेट्रिकल लाइफ है वो जो है आपकी पानी में रहने को यानी पेलेजिक लाइफ को शो करती है, ठीक है, वो पेलेजिक लाइफ को शो करती है। और जो आपका ये सिमेट्रिकल लाइफ है ये क्या शो करता है, ये आपका बोरोइंग हैबिट को शो करता है, यानी कि जो मट्टी के अंदर एक गड्ढा करके रहने की आदत को शो करता है। तो जो बोरोइंग हैबिट है ये कौन एडल्ट शो करता है, एसिमेट्रिकल, और लार्वा जो है एसिमेट्रिकल यानी पेलेजिक स्विमिंग एंसेस्ट्रल लाइफ को शो करता है। जो सिलोम है आपका amphioxus का, वो सिलोम जो है amphioxus का वो आपका इंटीरोसिलोमिक है, है ना, इंटीरोसिलोमिक है।
है ना, इंटीरोसिलोमिक है। और आप जैसे सीडोसिलोमिक की बात करो तो जो सीडोसिलोमिक है वो किसमें आ जाता है, सीडोसिलोमिक आ जाता है एस्केरिस में, ठीक है, एस्केरिस में आ जाता है। जबकि साइजो की बात करिए, साइजोसेलोइक, ठीक है, तो जो साइजोसेलोइक है वो आ जाता है आपके एनेलिडा में, साइजोसेलोइक जो है एनेलिडा में आता है, ठीक है। तो सिलोम कैसा है, इंटीरोसिलोम, ये किसमें पाया जाता है, amphioxus में। सीडो पाया जाता है एस्केरिस में और साइजोसिलो पाया जाता है एनेलिडा में, ठीक। अब जैसे कि इनमें तीन, हाँ, इनकी अगर फीचर्स की बात करो तो कॉर्डेट को रिजेंबल करते हैं ये। तो कॉर्डेट को किन तीन रूप में ये रिजेंबल करते हैं, एक तो इनका जो नोटोकॉर्ड है, ठीक है, नोटोकॉर्ड पाया जाता है पहली चीज़। फिर आता है एक इनका dorsal, nerve, dorsal nerve cord पाया जाता है जो इनमें पाया, पाया जाता है। ये दूसरी चीज़ है जो कॉर्डेट से रिजेम्बलेंस शो करता है। और तीसरी चीज़ जो है इनके अंदर जो होता है वो सोलेनोस्टील, जो एक्सक्रीशन है वो सोलेनोस्टील के द्वारा, अ, वो सोलेनोस्टील के द्वारा होता है, जो प्रोटोनेफ्रिक है, है ना, कैसा है, प्रोटोनेफ्रिक है, ठीक है, प्रोटोनेफ्रिक है। तो, अ, एम, जो एम्बोली है ये किसमें पाया जाता है, ये भी amphioxus में एम्बोली एक कंडीशन होती है, इसके द्वारा जो है इनके अंदर गैस्ट्रुलेशन पाया जाता है, गैस्ट्रुलेशन पाया जाता है, एम्बोली की प्रोसेस के द्वारा गैस्ट्रुलेशन पाया जाता है। अच्छा, जो गैस्ट्रुला होता है वो दो लेयर का होता है, गैस्ट्रुला जो है दो लेयर का होता है। अच्छा, जो इसके अलावा जो ऊसाइट होता है, जो ऊसाइट है, ऊसाइट जो है वो क्या है, ऊसाइट जो है वो हमेशा इसमें ब्रांचियोस्टोमा में या फिर amphioxus में ओलिगो है ना, ओलिगोलिसाइथल है, ओलिगोलिसाइथल है। फिर जो एग है वो कैसा होता है इसमें amphioxus में, वो होता है माइक्रोलिसाइथल, ठीक है, माइक्रोलिसाइथल होता है। जो नंबर ऑफ द मायोनिम्स है, नंबर ऑफ द मायोनिम्स है वो लगभग 60 के आसपास होते हैं amphioxus में। फिर सोलेनोस्टील और जो, अ, आपको बताया था प्रोटोनेफ्रिक होता है, और जो, अ, नेफ्रीडियम है वो उसके अंदर एक खासियत होती है, वो होती है हेड्स चेक्स नेफ्रीडिया पाए जाते हैं, हेड्स चेक नेफ्रीडिया पाए जाते हैं, ठीक है, नेफ्रीडियम पाए जाते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा amphioxus. इससे बाहर बच्चा कुछ नहीं आएगा टीजीटी में। <laughs> एक दो बार इसको देखिए, याद कर लीजिए। धन्यवाद।